प्रेंट्स नौ भी विल सी दी कॉंसेप्स ओफ मोस्ट इफिशियंट ट्रेंगुल श्रेक्शन देखो कोई भी ट्रेंगल है सपोर्ज इस इस देंगल चीक है यह थीटा एंगल है इसका ठीक है थीटा मतलब स्वारी यह थीटा है यह हम लोग यह वाला ने दे रहे थीटा हम टॉप इसकी क्या हो जाएगी ठीक है तो जहां पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि टॉप विट्ट टू एंवाए हो जाएगी और यह स्लैंड लैंड किती हो जाएगी इसकी वाई अंडरूट वन प्लस एम स्क्वार ठीक है यहां से हम लोग फिर स्टार्ट करते हैं वह ही क्या एडिया का फ़र्मॉला लिखते हैं एडिया का फ़र्मॉला को यहाप बेसिंट एड्ट आप बेस किता है टू एम वाई इन्टु एड्ट किती है यह है तो यह से यह गया होंगे m y square आगे हमारा एरिया पैरिमेटर क्या हो जाएगा स्लेंड लेंड का ट्वाइस तो ट्वाइस ऑफ स्लेंड लेंड ट्वाइस ऑफ वाइंडर रूट बन प्रस M स्कूर ठीक है यहां से हम पैरिमेटर की वेल्यू निकाल लेंगे ठीक है तो यहां पर हम लोग रखते ओवर डेल वाए इसको हम डिफ्रेंशेट करेंगे तो हमारे पास कुछ यह वैल्यू आजाएगी दिस नतीं बद मैथमेटिक्स वहीं सिंपल डेरिफ्रेंशेशन करना है ठीक है यहां से फाइनली एज इकोस्टो हमारे पास आगया य स्कूर ठीक है मतलब एरिया जो है वो होना चाहिए डेप का स्कूर होना चाहिए ठीक है ए इसीं मोड को बताता हूं एक सिकेंट देखो एरिया इजिकोस्टो य स्कूर इस इक 25 को हम लोग a is equals to लिख सकते हैं m y square when m की value क्या होगी जब 1 होगी m की value जब 1 होगी तो हम इसे m y square लिख सकते हैं m की value 1 कब होगी m की value 1 कब होगी यह triangle है यह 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 ठीक है यह यह 1 है और यह m है तो m is equals to अगर 1 हुआ तो मतलब यह और यह दोनों सेम हो गई this side is equal to this side यानि कि जो slant length है वह half of the top width के बराबर हो गई इसका मतलब यह वाले triangle में यह distance और यह length सेम हो गई ठीक है जब यह दोनों सेम हो जाएंगी ना sorry मुए मिस्टेक गडबड़ कर दी थोड़ी सी और यह एक एक यह यह स्लोप और यह 11 हो गए जब यह सिलोप 11 propose one men जाएंगे दोनों के दोनो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब भी हुआ कि त्क कितना हो जाएगा सेटा कितना हो जाएगा लेका एक छ pouco 45 डेकल्ट जद नहीं हो जाएगा और वेसलिओ जाएगा क्यूद क्योंकि जब हमारी दो साइट से ना पर्पेंडि pursue और बेज दोनों सेम केस में जब यह एंगल होता है इस होता है में न क्याppen है ठीक बात तो हमारा most efficient triangular section में क्या सीन होना चीए most efficient triangular section में क्या होना चीए कि जो एंगल है टूटल यह 90 डिगरी का होना चीए ठीक है कैसा होना चीए 90 90 डिग्री का यह जो ट्रेंगल बनेगा यहां पर यह ऐसा 90 डिग्री का एंगल बनाएगा दोस्तों ठीक है तो है ओप आप लोग के समझ में आया होगा फंडा क्या है टोटल डेरिवेशन हमने कैसे किया और मोस्ट इफिशियंट ट्रेंगुलर सेक्शन की क्या प्रोपर्टी